ज़्यादातर सभी घरों में सैंडविचेस बनते ही हैं, कभी नाश्ते के लिए, बच्चों के टिफ़िन के लिए या फिर इवनिंग स्नैक्स के तौर पे। मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Aloo, Pyaaj, Tamatar और Kheere Ka Sandwich की रेसिपी। इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है और इजीली घर में अवेलेबल इंग्रेडिएंट से ये बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। सैंडविचेस बनाने के लिए ज़रूरत होगी उबले हुए आलू की, प्याज, टमाटर और Bread Slices की। तो आलू को या तो छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे या फिर इस तरह से हाथों की मदद से फोड़ के ले लेंगे। मीडियम फ्लेम पे कढ़ाई में एक टेबलस्पून ऑयल लेंगे, आधा चम्मच ज़ीरा, दो pinch Hing डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच Dhaniya Powder, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर। यहाँ पे मैंने मिर्ची पाउडर का यूज़ थोड़ा सा कम किया है, अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप यहाँ पे हरी मिर्च भी काट के डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को डालने के बाद पाँच मिनट के लिए आलू को मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेंगे, ठीक वैसे ही जैसे हम समोसे के लिए आलू तैयार करते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा Garam Masala और काली मिर्च डाल के वापस से अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले या फिर सब्जियों का यूज़ नहीं किया है। अगर आपको पसंद हो तो आप इसमें उबले हुए मटर डाल सकते हैं, वो इसमें काफ़ी टेस्टी लगेंगे। तो यहाँ पर आलू को भूनना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितना बढ़िया तरीके से आलू भुनेगा उतना ही बढ़िया टेस्ट हमारे सैंडविचेस का आएगा। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और एक बर्तन में आलू को निकाल लेंगे। अब एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और उस पर या तो बाज़ार का मक्खन या फिर घर का सफ़ेद मक्खन इस तरह से स्पून की मदद से चारों तरफ फैलाते हुए लगा लेंगे। इसी तरह से दूसरे स्लाइस पे भी मक्खन लगा लेंगे। अब एक स्लाइस के ऊपर हरे धनिए की चटनी इस तरह से फैला देंगे और दूसरे स्लाइस पे थोड़ा सा Tomato केचप स्पून की मदद से चारों तरफ इस तरह से फैला देंगे। अब ये तैयार किए हुए आलू इस पर थोड़े से इस तरह से करके रख देंगे। गोलाई में कटे हुए प्याज के टुकड़ों को इस तरह से फैलाते हुए चारों तरफ स्लाइस पे लगा देंगे। थोड़े से कटे हुए टमाटर लगाएंगे और गोल टुकड़ों में कटे हुए खीरे से सजा देंगे। इसमें आप चाहें तो बारीक कटी हुई पत्ता गोभी भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। तो ऊपर से थोड़ा सा इसके ऊपर चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे। दूसरे ब्रेड स्लाइस से कवर कर देंगे। अब किसी सैंडविच मेकर या फिर तवे पे हल्का सा ऑयल लगा के इन सैंडविचेस को टोस्ट कर लेंगे। हल्का हल्का सा ऑयल तवे पे इस तरह से ब्रश की मदद से चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे। सैंडविचेस बाहर से भी देखने में अच्छे लगे, इसके लिए बारीक कटा हुआ धनिया, थोड़े से लाल मिर्ची पाउडर को इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद ना हो तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इन ब्रेड सैंडविचेस को बनाना बहुत आसान है, बच्चे हों या बड़े सभी इन्हें बहुत पसंद करते हैं। अगर आप इन्हें एक बार खाएंगे तो इनके फ़ैन हो जाएंगे। ब्रेड के दूसरी साइड भी हल्का हल्का सा ब्रश की मदद से ऑयल लगा देंगे। यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Bread Slices पे हमने पहले से ही Butter लगाया हुआ है। टोस्ट दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए तो बीच में से कट करके इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के टोस्ट को भी इसी तरह से क्रिस्पी होने तक अच्छी तरह से दोनों तरफ से सेक लेंगे। Tomato केचप और हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।